Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको handkerchief top with designer sleeve बनाना बताऊंगी।
तो उसी
इसके लिए मैंने ये आधा मीटर नेट का फैब्रिक लिया हुआ है, इसमें से हम स्लीव में डिज़ाइन करेंगे और दो मीटर मैंने ये रेयन का प्लेन फैब्रिक लिया हुआ है। आप इसे अपनी पसंद से किसी भी फैब्रिक में से बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड करके बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो इसकी बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो इसकी खुली हुई साइड है। और इसकी जो लंबाई मैंने रखी है वो पंद्रह इंच की रखी है। चौदह इंच की लंबाई हमारी बनकर रेडी होगी। अभी शोल्डर के लिए हमें छः इंच पर निशान लगाना है। देखिए, क्योंकि हम इसमें डीप नेक बनाने वाले हैं तो शोल्डर हमें छः इंच का ही लेना है। टोटल जो शोल्डर है वो हमारा चौदह इंच का है, तो उसमें से हमें तीन इंच माइनस कर देना है तो ग्यारह इंच होता है। तो उसका आधा हमें साढ़े पाँच इंच लेना है और उसमें आधा इंच हमें एक्स्ट्रा लेना है लूजिंग के लिए। तो इस तरीके से शोल्डर मैंने छः इंच का लिया है और आर्म होल की लंबाई के लिए हमें साढ़े छः इंच पर निशान लगाना है, क्योंकि आधा इंच हमारा शोल्डर स्लोप में चला जाएगा। अभी यहाँ से हमें चेस्ट का मेज़रमेंट लेना है, तो आपकी चेस्ट का जो भी मेज़रमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें हमें दो इंच एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने ग्यारह इंच पर निशान लगाया है। चेस्ट का फोर्थ पार्ट करके दो इंच एक्स्ट्रा लेना है। अभी बैक आर्म होल के लिए हमें डेढ़ इंच पर निशान लगाना है और फ्रंट आर्म होल के लिए एक इंच पर निशान लगाना है और दोनों निशानों पर हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है। अभी नीचे से हमें कमर की चौड़ाई का चौथा भाग करना है और उसमें भी हमें दो इंच एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने दस इंच पर निशान लगाया है। वेस्ट का फोर्थ पार्ट करके दो इंच एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए। अभी साइड से भी हम लाइन ड्रॉ कर देंगे, ये देखिए इस तरीके से। अभी गले की चौड़ाई के लिए हमें सिर्फ ढाई इंच पर ही निशान लगाना है, क्योंकि हम आगे से डीप नेक बनाने वाले हैं और पीछे से भी हम थोड़ा सा डीप नेक रखेंगे। अगर आप चाहे ज़्यादा डीप नेक रखना तो आप ज़्यादा भी डीप नेक रख सकते हैं बैक साइड से। अभी देखिए पीछे की गले की लंबाई के लिए हमें पाँच इंच पर निशान लगाना है और आगे की गले की लंबाई के लिए हमें साढ़े छः इंच पर निशान लगाना है। तो आगे के गले की लंबाई भी आप अपनी पसंद से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, सात इंच तक भी रख सकते हैं। और पीछे की गले की लंबाई भी आप नौ या फिर आठ इंच भी रख सकते हैं। अभी दोनों निशानों पर हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है, ये देखिए इस तरीके से। अभी जहाँ पर हमारी आर्म होल वाली लाइन है वहाँ पर हमें आधा इंच पर निशान लगाना है शोल्डर स्लोप के लिए और एक तिरछी लाइन ड्रॉ कर देनी है आधा इंच पर निशान लगाते हुए। अभी सबसे पहले हमें बैक नेक और बैक आर्म होल से इसकी कटिंग कर देनी है। तो जैसे हमने ड्रॉ किया है बिल्कुल वैसे ही हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो ये देखिए मैंने इसकी कटिंग कर दी है। अभी हमें इसमें से एक पार्ट को निकाल लेना है और एक पार्ट को निकालने के बाद हम इसे वापस से डबल फोल्ड कर लेंगे और वापस से डबल फोल्ड करने के बाद हमें फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर देनी है। तो जैसे हमने फ्रंट का नेक ड्रॉ किया है बिल्कुल वैसे ही हमें इसकी कटिंग कर देनी है।
आप चाहे तो फ्रंट नेक में कोई अलग शेप भी रख सकते हैं। तो देखिए मैंने कटिंग कर ली है और ये हमारे दो पार्ट है आगे और पीछे के लिए। अभी हम बॉटम पार्ट की कटिंग करेंगे। तो 20 इंच तक की लंबाई और चौड़ाई वाला फैब्रिक मैंने कट करके इसे फोर फोल्ड में बिछा दिया है। जो मेरी साइड है वो इसकी बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो भी इसकी बंद वाली साइड है और नीचे से दोनों साइड इसकी खुली हुई है। तो फैब्रिक को हमें इसी तरीके से फोर लेयर में बिछाना है। और देखिए इसकी जो लंबाई मैंने रखी है वो 20 इंच की रखी है और इसकी जो चौड़ाई मैंने रखी है वो भी 20 इंच की ही रखी है, यानी लंबाई भी हमारी 20 इंच की है और चौड़ाई भी हमारी 20 इंच की है। तो आप चाहे तो लंबाई या चौड़ाई कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अभी हमें टॉप का कोई भी एक पार्ट ले लेना है, फ्रंट या बैक वाला कोई भी एक पार्ट। और देखिए इसकी जो हमने लूजिंग का निशान यानी कि दो इंच हमने एक्स्ट्रा लूजिंग लिया था, वहाँ पर हमें इस तरीके से निशान लगा देना है। उसके बाद देखिए जितना भी हमारा फैब्रिक बचता है वहाँ तक हमें इसे इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। तो दो इंच तक हम इसे इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे, जितना हमने एक्स्ट्रा लूजिंग रखा था उतना। उसके बाद जितना भी हमारा टॉप वाला पार्ट बचता है उसे हमें इस तरीके से एक कोने पर रख देना है। जो हमारा फोल्डेड वाली साइड है वहीं पर हमें टॉप पार्ट को रखना है। और इस तरीके से पहले हम दोनों साइड पर निशान लगाते हुए लाइन ड्रॉ कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें लाइन ड्रॉ कर देनी है। उसके बाद जो हमारी साइड है वहाँ पर हम मेज़रमेंट कर लेंगे कि कितना आया है। तो ये मेरा छः इंच का मेज़रमेंट आया है। तो दूसरी साइड पर भी हमें छः इंच पर ही निशान लगा देना है। जितना अपनी साइड आता है उतना ही दूसरी साइड पर भी निशान लगाते हुए राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे। उसके बाद देखिए हमें यहीं से कटिंग नहीं करनी है। उसके आगे हमें आधा इंच छोड़ते हुए ऊपर को एक और लाइन ड्रॉ कर लेनी है लूजिंग के लिए, क्योंकि देखिए अटैच करते वक्त अगर ये कमर वाली साइड पर थोड़ा भी लूज हो गया तो हम इसे कम नहीं कर सकते, इसलिए अगर छोटा कट गया तो हम थोड़ा सा बड़ा भी कर सकते हैं। उसके बाद कहीं से भी हमें इसकी कटिंग नहीं करनी है, इसे ऐसे ही स्क्वायर शेप में रखना है, सिर्फ ऊपर से ही हमें इसकी कटिंग करनी है। उसके बाद जो बंद वाली साइड है वहाँ पर हमें छोटा सा कट लगा देना है, ताकि जब हम इसे अटैच करेंगे तो हमें मालूम पड़े कि हमें कहाँ पर इसे अटैच करना है, यानी कि ये दो कोने हमारे साइड में होने चाहिए, इसलिए हमें छोटा सा कट लगा देना है। तो देखिए बॉटम पार्ट की कटिंग हो चुकी है। अभी हम स्लीव की कटिंग करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड करके बिछाया हुआ है और देखिए इसकी जो लंबाई मैंने रखी है वो बारह इंच की रखी है। ग्यारह इंच तक की लंबाई हमारी बनकर रेडी होगी और इसके नीचे हम फ्रिल भी लगाने वाले हैं। और इसकी जो चौड़ाई मैंने रखी है वो साढ़े आठ इंच की रखी है। अभी कैप स्लीव की लंबाई के लिए हमें तीन इंच पर निशान लगाना है। बंद वाली साइड से भी हमें तीन इंच पर ही निशान लगाना है और इस तरीके से लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी खुली हुई साइड से हमें दो इंच पर निशान लगाना है सिलाई मार्जिन के लिए और इसमें हमें स्लीव का शेप ड्रॉ कर देना है। अभी नीचे से हमारी जो स्लीव की चौड़ाई है उसमें हमें दो इंच एक्स्ट्रा लेना है। तो मेरी जो स्लीव की चौड़ाई है वो साढ़े पाँच इंच की है और दो इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है, तो मैंने साढ़े सात इंच पर निशान लगाया है।
अभी साइड से भी हमें इसमें लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो जैसे हमने ड्रॉ किया है बिल्कुल वैसे ही हमें स्लीव की भी कटिंग कर देनी है। तो देखिए मैंने स्लीव की भी कटिंग कर ली है और ये हमारी दो स्लीव है। अभी सबसे पहले जो हमारे टॉप पार्ट है उसे हम रेडी करेंगे। तो गले पर हम तिरछी पट्टी अटैच करेंगे। तो सीधी साइड से ही हमें तिरछी पट्टी को रखते हुए इसमें सिलाई लगाकर पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए अंदर की साइड पर पलट देना है। और इसी तरीके से दूसरे पार्ट के ऊपर भी हम तिरछी पट्टी को अटैच कर लेंगे और इसे डबल फोल्ड करते हुए उल्टी साइड पर पलट देंगे। तो देखिए मैंने तिरछी पट्टी अटैच कर ली है फ्रंट पार्ट के ऊपर भी और बैक पार्ट के ऊपर भी, यानी कि बैक नेक के ऊपर भी। अभी देखिए हमें फ्रंट वाला पार्ट लेना है और यहाँ पर हम गैदर्स बनाने वाले हैं। तो सबसे पहले फ्रंट पार्ट को इस तरीके से डबल फोल्ड कर लेंगे और डबल फोल्ड करने के बाद जो बंद वाली साइड है यानी कि नेक वाली साइड है वहाँ पर हमें चार से पाँच इंच पर इस तरीके से एक निशान लगाते हुए सेंटर में लाइन ड्रॉ कर लेनी है। क्योंकि हम थोड़ी सी ही इसमें गैदर बनाने वाले हैं इसलिए हमें चार या फिर पाँच इंच पर ही निशान लगाना है और बिल्कुल सेंटर में ही हमें ये लाइन ड्रॉ करनी है। और देखिए अभी जो लाइन हमने ड्रॉ की है उसके ऊपर हमें बड़ा टाका करके इसमें सिलाई लगानी है, क्योंकि हम इसमें गैदर्स बनाने वाले हैं तो यहीं तक हमें सिलाई लगानी है। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है। अभी हमें एक धागे को हल्के हल्के खींचना है और इसकी गैदर्स बनानी है। तो ज़्यादा गैदर्स हमें नहीं बनानी है, एकदम हल्की हल्की ही गैदर्स हम बनाएंगे। तो तीन से चार यानी कि तीन इंच तक की गैदर्स हमारी बननी चाहिए इस तरीके से। उसके बाद हम इसके ऊपर पक्की सिलाई लगा देंगे गैदर्स को सेट करने के बाद। तो देखिए आप चाहे तो पूरे नीचे तक भी गैदर्स बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर तीन इंच तक ही गैदर्स बनाने वाली हूँ। उसके बाद हमें फ्रंट वाला पार्ट सीधा रखना है और उसके ऊपर बैक वाला पार्ट उल्टा रखेंगे और इसके शोल्डर ज्वाइंट कर लेंगे दोनों ही साइड से। तो देखिए मैंने सेंटर में पक्की सिलाई भी लगा दी है और दोनों साइड के शोल्डर भी मैंने ज्वाइंट कर लिए हैं। अभी हम इसमें स्लीव अटैच करेंगे। तो सिंपली हमें स्लीव को उल्टा रखना है। तो सेंटर से ही हमें स्लीव को अटैच करना है। सेंटर से जब भी हम स्लीव अटैच करते हैं तो स्लीव हमारी परफेक्ट तरीके से बैठ जाती है, इसलिए हमें स्लीव को सेंटर से ही अटैच करना है। और इसी तरीके से दूसरी साइड के आर्म होल के ऊपर भी हम स्लीव को उल्टा रखेंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। तो दोनों ही साइड हम स्लीव को जॉइंट कर लेंगे। तो देखिए मैंने स्लीव को अटैच कर लिया है, दोनों ही साइड के आर्म होल के ऊपर मैंने स्लीव को अटैच कर लिया है। अभी पहले हम इसकी फिटिंग कर लेते हैं। तो टॉप पार्ट को हमें उल्टा कर लेना है और साइड से दो इंच का गैप रखते हुए हमें इसकी फिटिंग कर लेनी है दोनों ही साइड से। तो देखिए मैंने इसकी फिटिंग कर ली है दोनों ही साइड से। अभी हम पहले इसमें बॉटम पार्ट को अटैच कर लेते हैं। तो सिंपली हमें बॉटम पार्ट को उल्टा रखना है और देखिए दोनों साइड पर जो हमने छोटा सा कट लगाया था उस कट को हमें साइड की सिलाई के साथ मिलाना है। देखिए बॉटम पार्ट को इस तरीके से खोल देंगे और ये जो दोनों साइड पर हमने कट लगाया है, वो जो हमारी फिटिंग की दोनों साइड की सिलाई है, उसके साथ हमें मिलाना है। ये देखिए इस तरीके से दोनों साइड के कट को हमें दोनों साइड की फिटिंग की सिलाई के साथ मिलाना है और हमें इसे पिंस लगाकर सिक्योर कर लेना है ताकि हमें सिलाई लगाने में कोई भी परेशानी ना हो। इसलिए हमें पूरे ही राउंड में पिंस लगाकर इसे सिक्योर कर लेना है। उसके बाद ही हम इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। उसके बाद पूरे ही राउंड में हमें इसके ऊपर सिलाई लगाकर बॉटम पार्ट को अटैच कर लेना है। उसके बाद देखिए बॉटम पार्ट का जो नीचे वाली बॉर्डर है उसे हमें सिंपली तीनों ही साइड से इसकी बॉर्डर को उल्टी साइड पर डबल फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। तो तीनों साइड की बॉर्डर को हम डबल फोल्ड कर लेंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। तो ये चौकोर शेप होता है, इसलिए इसमें सिलाई लगाने में कोई भी परेशानी नहीं होती है। इसी तरीके से तीनों साइड की बॉर्डर को हम डबल फोल्ड करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। तो देखिए मैंने बॉटम पार्ट को अटैच कर लिया है टॉप पार्ट के साथ और नीचे की जो बॉर्डर है उसे भी मैंने डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है तीनों ही साइड से। अभी हम स्लीव में जो फ्रिल अटैच करने वाले हैं उसकी कटिंग कर लेते हैं। तो देखिए नेट वाला जो फैब्रिक है वो मैंने आधा मीटर ही लिया है और इसे मैंने इस तरीके से डबल फोल्ड करके बिछाया हुआ है। अभी हमें इसे ट्रायंगल शेप में फोर फोल्ड कर लेना है। तो इसी तरीके से हम फ्रिल की कटिंग करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने ट्रायंगल शेप में फोर फोल्ड किया हुआ है। जो मेरी साइड है वो इसकी बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो इसकी खुली हुई साइड है। अभी देखिए ये जो स्लीव की हमारी नीचे वाली बॉर्डर है उसे हम मेजर कर लेंगे। तो फिटिंग करने के बाद इसकी जो चौड़ाई बची है वो छः इंच की बची है। ऊपर वाला जो कोना है वहाँ पर हमें छः इंच जहाँ पर भी हमारा होता है वहाँ पर हमें इंची टेप को इस तरीके से रखना है और पहले दोनों साइड पर हमें निशान लगा देना है। देखिए इस तरीके से पहले दोनों साइड पर हम निशान लगा देंगे। उसके बाद जो बंद वाली साइड है वहाँ पर हम ऊपर से मेजर कर लेंगे कि कितना आया है। तो ये मेरा साढ़े पाँच इंच का मेज़रमेंट आया है। तो पूरे राउंड में हमें साढ़े पाँच इंच पर इस तरीके से निशान लगाते जाना है और राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। देखिए कहीं पर भी हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक नहीं लेना है क्योंकि ये राउंड शेप होता है तो थोड़ा सा ज़्यादा ही हो जाता है, लेकिन ये नेट फैब्रिक है तो इतना ज़्यादा खींचता नहीं है, लेकिन बरोबर तरीके से आ जाएगा तो ज़्यादा फैब्रिक हमें नहीं लेना है। तो छः इंच पर इस तरीके से राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। उसके बाद देखिए जो आगे वाली साइड की लंबाई मैं रखने वाली हूँ वो सात इंच की रखने वाली हूँ और जो खुली हुई साइड है यानी कि जो हमारी नीचे वाली साइड आएगी उसकी लंबाई हम देख लेते हैं। तो जितनी भी फैब्रिक की लंबाई है उतनी मैं पूरी ही रख लूँगी। तो ये तेरह से साढ़े तेरह इंच की लंबाई आ रही है, तो इतनी मैं पूरी लंबाई रख लूँगी। आप चाहे तो कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन इतनी हमें काफ़ी रहेगी। अभी देखिए जो सात इंच की लंबाई हमने रखी है वहाँ से हमें इस तरीके से शेप ड्रॉ करना है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं बिल्कुल उसी तरीके से हमें शेप ड्रॉ कर देना है। ये देखिए इस तरीके से, तो ये स्लीव का शेप हमारा कुछ इस तरीके से आएगा। अभी हमें सेम इसी तरीके से इसकी कटिंग कर देनी है।
तो देखिए मैंने कटिंग कर ली है और ये शेप कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। अभी इसे हम खोल लेंगे। तो एक साइड इसकी बंद वाली साइड है तो इसे भी हमें कट करके अलग कर देना है। तो हमारी दो स्लीव की कटिंग हो जाएगी। बंद वाले शेप की भी हम कटिंग करके दोनों ही स्लीव को सेपरेट कर लेंगे। तो देखिए मैंने कटिंग कर ली है। अभी हमें इस तरीके से स्लीव को फोल्ड करना है और ये जो खुली हुई साइड है वहाँ पर हमें सिलाई लगाकर इसे जॉइंट कर लेना है। तो देखिए इसी तरीके से दूसरी स्लीव को भी हम जॉइंट कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगाकर इसे जॉइंट कर लिया है। अभी हम इसे स्लीव में अटैच करेंगे इस फ्रिल को। तो देखिए बॉटम पार्ट को यानी कि ये जो फ्रिल है इसे हमें उल्टा ही रखना है और टॉप पार्ट की जो स्लीव है उसे हमें सीधा ही रखना है। और ये जो हमारी सिलाई वाली साइड है वो हमारी फिटिंग वाली सिलाई के साथ मिलनी चाहिए। उसके बाद हमें इसे पिंस लगाकर सिक्योर कर लेना है। तो देखिए फ्रिल हमारे एकदम बराबर तरीके से कटिंग हो चुकी है, कहीं पर भी ज़्यादा नहीं आई है। और देखिए अटैच करने के बाद ये कुछ इस तरीके से नज़र आएगी। और इसकी बॉर्डर में आप चाहे तो स्टिच भी करवा सकते हैं। स्टिच करवाने से इसका फॉल बहुत ही अच्छे से आता है। या फिर आप चाहे तो इसकी बॉर्डर को इस तरीके से डबल फोल्ड करते हुए भी इसमें सिलाई लगा सकते हैं, क्योंकि ये नेट फैब्रिक है तो कोई परेशानी नहीं होगी बॉर्डर को फोल्ड करने में। और इसी तरीके से दूसरी साइड के स्लीव के ऊपर भी हम फ्रिल को अटैच कर लेंगे। तो देखिए मैंने फ्रिल को अटैच कर लिया है और इसकी बॉर्डर को भी मैंने फोल्ड कर लिया है, दोनों ही फ्रिल को मैंने अटैच कर लिया है। अभी देखिए ये जो फ्रंट वाली साइड है वहाँ पर हम ये डोरी लगाएंगे, तो इसलिए मैंने ये पतली सी डोरी बनाकर रेडी की है और दोनों साइड पर मैंने टेजल्स भी लगा दिए हैं फैब्रिक वाले ही। अभी सेंटर में ही इसे रखते हुए इसके ऊपर हम सिलाई लगाकर इसे जॉइंट कर लेंगे, या फिर आप चाहे तो इस तरीके से बो बनाकर इसे नीडल और थ्रेड की मदद से भी अटैच कर सकते हैं आपकी चॉइस के मुताबिक। तो मैंने पहले सेंटर में डोरी को अटैच कर लिया है सिलाई लगाकर, और इस तरीके से हम बो बना लेंगे, तब भी आपका बो बहुत ही सुंदर लगेगा। और इसी के साथ ही हमारा handkerchief top with designer sleeve बनकर रेडी हो चुका है और यह है इसका final look. So friends, I hope आपको आज का ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में उस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और आपको ये वीडियो कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much friends.